हेलो एवरीवन, आज हम numerical methods in chemical engineering जो सब्जेक्ट है, और ये जो सब्जेक्ट है वो फोर्थ सेम केमिकल ब्रांच के अंदर आता है, उसके अंदर हम देखेंगे gauss elimination method के बेस पे एग्जांपल। तो हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर ऑलरेडी gauss elimination method के बारे में डिस्कस किया था, किस तरह से हमें प्रोसेस करनी है और किस तरह से हमें जो लीनियर इक्वेशन दिए होते हैं उनका सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। तो सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है मीन्स अननोन वेरिएबल जो होते हैं इक्वेशन में, यहाँ पे दिए है x one, x two, x three, तो उसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो गॉस एलिमिनेशन में हम क्या करेंगे, पहले जो भी इक्वेशन है उनको हम इस तरह से मैट्रिक्स फॉर्म में लिखेंगे और वहाँ से हम ये जो है augmented matrix है ये फॉर्म में लिखेंगे। उसके बाद हम एलिमेंट्री रो ऑपरेशन यूज़ करके ये जो मैट्रिक्स है उसको हम क्या करेंगे, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स ये फॉर्म में हम लेके आएँगे। तो देखो इस टाइप का मैट्रिक्स आएगा, ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हो गया। ये जो डायगोनल एलिमेंट है उसके नीचे का जो एलिमेंट सारे कैसे हो जाएँगे, जीरो, तो उसको क्या बोलते हैं हम, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। और यहाँ पे और एक चीज़ है, ए वन वन, ये A two, A dash double two लिखा है, ये A double dash three three लिखा है, ये सारे जो एलिमेंट है उसको क्या बोलते हैं, पाइवोट एलिमेंट, या तो पाइवोट एंट्री बोलते हैं, राइट, या तो पाइवोट एलिमेंट्स। ओके, तो <clears throat> ये जो है ये एलिमेंट यूज़ करके हम उसके नीचे जीरो बनाते हैं, वो हमने एग्जाम्पल के अंदर देखा था, राइट। बाद में ये आ जाए तो बाद में ये मैट्रिक्स को ये ऐसे इक्वेशन में हमें फिर से लिखना पड़ेगा और यहाँ पे बैक सब्सटीट्यूशन मेथड यूज़ करके हम x one, x two and x three के वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो ये ऑलरेडी हमने लास्ट टाइम देखा था, तो आज भी देखेंगे वही, लेकिन क्या डिफरेंस है देखो। ये जो एग्जाम्पल है ना, ये हमने प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था। तो ये gauss elimination method यूज़ करनी है और हमें यहाँ पे सॉल्यूशन निकालना है। तो सॉल्यूशन में क्या फाइंड करना है, अननोन वेरिएबल कौन सा दिया है, एक्स वाई एंड जेड। तो एक्स वाई एंड जेड की वैल्यू फाइंड करनी है, तो उसके लिए मैट्रिक्स फॉर्म में लिखना ज़रूरी है। कैसे लिखना है वो ऑलरेडी मैंने बताया है प्रीवियस वीडियो में, तो आप वो देख सकते हैं। वहाँ से ये augmented matrix के बारे में भी डिस्कस किया है video number means lecture number three and four में, तो वो भी आप देख सकते हैं।
बाद में हम रो ऑपरेशन यूज़ किया था, तो यहाँ पे आज हम वही सेम एग्जांपल देखेंगे लेकिन थोड़ा अलग तरीके से। मेथड गॉस एलिमिनेशन ही है, तो आप दो तरीके से कर सकते हो उनको। पहला तो ये हमने क्या किया था, ये टू जो है वो नॉन जीरो है, ये पहला एलिमेंट नॉन जीरो होना चाहिए तब जाके हम कर सकते हैं। जीरो आ गए तो तो रो को इंटरचेंज करनी पड़ेगी, वो मैं आपको बताता हूँ ऐसा कोई एग्जांपल लेके। तो यहाँ पे हमने टू को रेफरेंस में लेके, ये पूरी लाइन को रो को रेफरेंस में लेके उसके बिलो के जो दो एलिमेंट है उसको जीरो किया थे, ये रो ऑपरेशन यूज़ करके, राइट। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, या तो ये टू को क्या बना देते हैं वन, मतलब ये पूरी रो है उसको हम टू से डिवाइड कर देंगे तो वन बन जाएगा। तो ये वन आ जाएगा यहाँ पे, ये टू को वन बना देंगे तो वन बनाने के बाद उसको जीरो बनाएंगे तब भी हो जाएगा। तो मतलब वहाँ पे ये जो एग्जांपल है वो दो स्टेप में हो जाएगा। यहाँ पे कितने, ये फर्स्ट एंड सेकंड, मतलब दो स्टेप में आंसर आ गया। तो वहाँ पे हमें वन बनाना है तो उसके लिए एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, तो वहाँ पर थोड़ा लेंथी होगा लेकिन वो इजी भी रहेगा। ऐसा जो रो ऑपरेशन हम करते हैं ना, यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो हम उसको इजी तरीके से भी कर सकते हैं। तो सेम एग्जांपल हम अभी वो मेथड से देखेंगे। कौन सी, ये टू को वन बनाना है हमें पहले पाइवोट एंट्री को, बाद में करना है। बाद में हम डायगोनली मूव होते हैं, यहाँ पे क्या आता है माइनस वन बाई टू, तो माइनस वन बाई टू को भी पहले वन बनाएंगे, बाद में उसके बिलो का जो एलिमेंट है उसको जीरो करेंगे। तो आप ये मेथड से भी कर सकते हो डायरेक्टली, या तो मैं आज बताऊंगा वो मेथड से भी कर सकते हो। दोनों सेम ही मेथड है, गॉस एलिमिनेशन ही मेथड है, लेकिन ये जो हम रो ऑपरेशन कर रहे हैं वो थोड़ा डिफरेंट आएगा, राइट। तो देखो ये एग्जाम्पल है, यहाँ पे क्या लिखा है कि solve the following linear system using Gauss elimination method. तो ये जो हमें करना कैसा है, ये तीनों जो इक्वेशन है ना ऐसे एक रो में दिए हैं, तो उसको पहले हमें आंसर शीट में लिखेंगे तो क्या करना है, पहले इक्वेशन, बाद में ये दूसरा जो इक्वेशन है वो उसके नीचे, और थर्ड जो है वो उसके बिलो। मतलब ये वन बाय वन लिखना है, ऐसे एक लाइन में हमें लिखना नहीं है। क्यों? क्योंकि वन बाय वन लिखेंगे तो वहाँ से हमें ये augmented matrix जो लिखना है वो इजी रहेगा। ओके, तो augmented matrix कैसे लिखते हैं, इस तरह से उसको डिनोटेट करते हैं ए देन स्लैश बी। तो पहले क्या लिखना है, यहाँ पे लिखा ही है ऑलरेडी। तो पहले क्या लिखना है, यहाँ पे ये मैट्रिक्स के अंदर ये लाइन है वर्टिकल, तो लेफ्ट पोर्शन है वहाँ पे हमें ए लिखना है और राइट पोर्शन है वहाँ पे हमें बी लिखना है। अब ये ए एंड बी क्या है वो ऑलरेडी हमने देखा था। ए मतलब क्या है, मैट्रिक्स ऑफ अ कोएफिशिएंट, मतलब जो हमारा वेरिएबल जो है अननोन एक्स वाई जेड, उसका जो कोएफिशिएंट है उसका मैट्रिक्स। तो सी यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट क्या है टू, वाई का वन, जेड का क्या है माइनस वन, तो ये हो गया पहले। और राइट साइड पे क्या है इक्वल टू वन, तो यहाँ पे ये क्या लिख दिया one. Then five two two minus four, तो देखो five two two minus four, three और वाई का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है मतलब one one five, three one one five. तो इस तरह से हम augmented matrix लिख सकते हैं। अब क्या करेंगे, हमने जो सेम एग्जांपल प्रीवियस वीडियो में देखा था और सेम मेथड यूज़ की थी, उसमें क्या किया था, ये टू को ऐसे ही रखा था और उनको कंसीडर करके उनको रेफरेंस में लेके ये फाइव एंड थ्री को क्या बनाया था जीरो। हमें यहाँ पे भी यही काम करना है, लेकिन क्या करेंगे, पहले ये टू जो है उसको बोलते हैं पाइवोट एलिमेंट, उसको हम क्या बनाएंगे वन बनाएंगे। तो टू कौन सी रो में है, देखो पहली रो में है, तो उसको हम कैसे लिखते हैं आर वन. तो ये आर वन के अंदर ऑपरेशन करना पड़ेगा, टू को वन बनाना है तो, तो हम क्या लिखेंगे R one tends to R one. अब हम यहाँ पे दो तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है minus R one plus R two लिखा है, आर थ्री लिखा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आर थ्री जो है ना, इसीलिए ओके, यहाँ पे आर थ्री रो में यहाँ पे थ्री है, इसीलिए ऐसा लिखा है। अगर अदर आप ऐसा भी लिख सकते हो operation one by two R one, मतलब ये जो रो वन है उसको हम टू से डिवाइड कर देंगे एंटायर रो को। तो पहली रो क्या आ जाएगी वन, और ये वन है तो क्या लिखेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो one by two, minus one है तो क्या लिखेंगे माइनस वन बाई टू, और यहाँ पे राइट साइड पे क्या लिखेंगे वन लिखेंगे। तो आप इस तरह से करो तब भी आंसर आपका सेम आएगा। तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये ऑपरेशन लेके, राइट। पहला आर वन टेंस टू क्या लिखा है मैंने one by two R one, that means पहली जो रो है ये उनको हमें टू से डिवाइड करना है, that means one by two से मल्टीप्लाई करना है, ठीक। चलो तो ये तो हम कर सकते हैं आराम से। बाद में यहाँ पे थोड़ा अलग तरीके से किया है, ये टू है हमें उसको वन बनाना है, तो ये जो रो नंबर थ्री है उसमें थ्री है, तो क्या करेंगे R one tends to R one मैं लिख देता हूँ। अब हमें वन बनाना है तो यहाँ पे थ्री है, वो कौन सी रो में है, थर्ड रो में, तो क्या लिखूँगा आर थ्री, तो उसको ऐड कर देंगे और यहाँ पे माइनस कर देते हैं। मतलब ऐसा भी लिख सकते हो R three minus R one करना है, इसका मीनिंग हुआ मतलब थर्ड रो में से हमें फर्स्ट रो को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। तो थ्री माइनस टू करेंगे, यहाँ पे थ्री माइनस टू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा।
तो हम ऑपरेशन कौन सी रो में कर रहे हैं अभी? फर्स्ट रो में। तो second row and third row तो हमें पहले लिख ही देनी है डायरेक्टली, सेम ही, ओके। बाद में फर्स्ट रो में हमें चेंजेस करना है, तो पहला तो टू वन आ गया, बाद में देखो ये वन माइनस वन क्या आ जाएगा? जीरो। ये वन माइनस माइनस वन तो क्या हो जाएगा? वन प्लस वन मतलब टू हो जाएगा। फाइव माइनस वन क्या हो जाएगा? फोर। तो ये पहली रो पूरी चेंज कर दी हमने, ये ऑपरेशन परफॉर्म किया, राइट। चलो तो ये आ गया। तो अब हमें नेक्स्ट स्टेप क्या आंसर करना है कि ये हमारा पाइवोट एलिमेंट आ गया, पाइवोट एंट्री बोलते हैं। तो ये फर्स्ट रो को हमें रेफरेंस में लेना है और ये वन जो आया ना उसके नीचे के जो दो एलिमेंट है फाइव एंड थ्री, उसको क्या बनाना है हमें? जीरो बनाना है। तो सी कैसे करेंगे अभी? तो ये फाइव को जीरो बनाना है तो ऑपरेशन कौन सी रो में करना पड़ेगा? सेकंड रो में। तो R two tends to R two तो हमें लिख ही देना है। अभी ये रेफरेंस किसको लेना है? फर्स्ट रो को। तो यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ? आर वन. अब देखो ये फाइव है तो मैं यहाँ पे फाइव आर वन लिखूँ और ये प्लस है तो यहाँ पे मैं क्या कर दूँ? माइनस, तो ये जीरो हो जाएगा फाइव, ओके। क्योंकि आर टू का मतलब क्या हुआ? ये आर टू का एलिमेंट फाइव माइनस ये five into R one, R one क्या है हमारा? वन। तो देखो फाइव माइनस फाइव जीरो हो गया। तो सिमिलरली पूरी रो को हमें ऐसे ही आंसर लिखना है। देखो R two minus five R one, तो ये टू, आर टू का मतलब माइनस फाइव, आर वन क्या है यहाँ पे जीरो, तो आंसर क्या आएगा? टू आएगा। तो देखो ये टू आंसर लिख दिया यहाँ पे, ये फाइव जीरो हो गया। सिमिलरली हम सब कुछ कर सकते हैं यहाँ पे, ये टू है तो two minus five, R one क्या है देखो टू है, तो टू माइनस टेन मतलब क्या आएगा? माइनस एट आंसर आएगा। तो सी यहाँ पे माइनस एट आ गया। तो ये ऑपरेशन में रख के जाना है और ये जो कैलकुलेशन है वो एग्जाम में बताना नहीं है, मतलब लिखना नहीं है, बस यहाँ से ही आपको लिख देना है। Are to मतलब क्या है? माइनस फोर, यहाँ पे माइनस फाइव, ये मैं आपको गिनती करके बताता हूँ, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। आर वन क्या है? Four, minus four minus twenty, तो क्या आएगा? माइनस ट्वेंटी फोर आएगा, तो सी माइनस ट्वेंटी फोर। तो ये सेकंड रो का काम हो गया हमारा, ये जीरो भी बन गया और सब कुछ चेंज भी हो गया। अब हमें सेम प्रोसीजर करनी है। ये पाइवट वन जो है ये पहली रो को रेफरेंस लेना है और ये फाइव को तो जीरो बना दिया, अब किसको बनाना है? थ्री को जीरो बनाना है। तो ऑपरेशन कौन सी रो में करना है? थर्ड रो में। तो मैं क्या लिखूँगा? R three arrow R three लिख दिया मैंने।
बाद में रेफरेंस कौन सी लेनी है, फर्स्ट रो, तो क्या लिखूंगा आर वन। यहाँ पे क्या है थ्री, तो ये आर वन को थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा क्योंकि ये वन है इसीलिए, और ये प्लस है थ्री, तो यहाँ पे क्या कर दूंगा माइनस, तो वो जीरो हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे जीरो लिख ही देना है। बाद में बाकी के जो एलिमेंट जो है वो कौन कौन से आते हैं तो वो चेक करना है। तो ये आर थ्री क्या है वन है, माइनस थ्री आर वन हमारा क्या है जीरो है, तो आंसर क्या आएगा वन आएगा, तो ये वन लिख दिया। अब देखो यहाँ पे आर थ्री वन है, माइनस थ्री आर वन क्या है टू है, तो वन माइनस सिक्स, तो आंसर क्या आएगा माइनस फाइव, तो देखो ये माइनस फाइव लिख दिया। सिमिलरली हमें यहाँ पे अप्लाई करना है फाइव पे, तो आंसर क्या आएगा माइनस सेवन। तो इतना आ गया। हम थोड़ा स्पीड से देखेंगे अभी, हर एक पॉइंट नहीं बताऊंगा आपको, अभी समझ में आ गया होगा। तो देखो ये दोनों जीरो आ गए। अब क्या करना है, हमें पाइवट एंट्री पहले किसको बनाए थे वन को, अब हमें क्या करना है डायगोनली जाना है। तो देखो यहाँ पे आ गए, तो ये क्या है टू है, ओके। सो टू को हमें वन बनाना पड़ेगा पहले, तो ये कौन सी रो में है सेकंड रो में, तो हम ऐसा लिख सकते हैं R two arrow one by two R two. इसका मतलब क्या हो गया कि सेकंड रो को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करो तो पहली एंड तीसरी ये दोनों रो तो हमें सेम ही लिखनी है, उसमें तो कुछ करना ही नहीं है। जो भी चेंज करना है वो हमें सेकंड रो में करना है, और सेकंड रो में भी क्या करना है टू को वन बनाना है। तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, मैंने जो अभी बताया वैसे, अदरवाइज जो बुक में किया है वैसे भी कर सकते हैं। अब हमें किसको वन बनाना है, सी ये टू को। तो देखो ये उसके बिलो में वन है ही, तो हम क्या करेंगे, ये आर टू रो है हमारी टू वाली, उसमें ऑपरेशन करना है तो R two tends to R two में लिख देता हूँ, उसमें से ये वन माइनस कर देता हूँ, वन आंसर आता है। तो वन कौन सी रो में है, थर्ड रो में है, तो मैं लिख देता हूँ माइनस आर थ्री। तो ये ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो ये वन जो है वो क्या बन जाएगा, सॉरी टू जो है वो वन बन जाएगा। तो R two minus R three सभी के लिए करना है। तो देखो ये जीरो माइनस जीरो तो जीरो ही रहेगा यहाँ पे, पहली एंड थर्ड रो तो सेम ही रहेगी। अब देखो ये टू माइनस वन करेंगे तो वन आ जाएगा, माइनस एट माइनस फाइव करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा माइनस थ्री। तो देखो ये माइनस थ्री लिखा है। देन ये minus twenty four minus seven, मतलब ये operation R two minus R three, minus minus plus, तो minus twenty four plus seven क्या आ जाएगा माइनस सेवनटीन आ जाएगा। तो ये हो गया। अब हमें क्या करना है, ये वन आ गया, उसके बिलो क्या है वन, इनको हमें जीरो बनाना है, मतलब कौन सी रो में ऑपरेशन करना है थर्ड। तो R three arrow R three में लिख देता हूँ, अब देखो ये वन ही है तो आर थ्री माइनस क्या कर देना है, आर टू, मतलब रेफरेंस में कौन सी रो लेनी है अभी, सेकंड। तो पहली रो को हमें एज it is लिख देना है और सेकंड रो जो है वो भी रेफरेंस है उसको भी एज it is लिख दो। तो जो भी चेंजेस करेंगे वो कहाँ पे करेंगे, सिर्फ थर्ड रो में। तो ये जीरो बन जाएगा, तो ये जीरो लिख दिया। अब ये परफॉर्म करना है R three minus R two, तो आर थ्री क्या है minus five minus R two क्या है माइनस थ्री, ये तो माइनस फाइव प्लस थ्री क्या आ जाएगा माइनस टू, तो देखो ये माइनस टू लिख दिया। बाद में ये माइनस सेवन पे आएगा, minus seven minus R two मतलब क्या माइनस सेवनटीन, तो क्या लिख देंगे माइनस सेवन प्लस सेवनटीन, तो क्या आएगा आंसर टेन, तो आ गया। अब देखो हमारा ये जो है वो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में आ गया। अभी अभी आप ये माइनस टू को भी वन बनाना चाहते हो तो बना सकते हैं, समझ में आया। अब डायगोनली जाना है, इनको बना दिया, ये जीरो भी बन गया, तो अभी यहाँ पे जाना है, इसको भी वन बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो, नहीं भी बनाओ तब भी चलेगा। डायरेक्ट हम क्या करेंगे, बैक सब्सटीट्यूशन मेथड। अब इसको हमें इक्वेशन वाइज लिखना है तो मैं इसको क्या लिखूंगा, ये पहली कॉलम एक्स के क्रॉसपॉन्डिंग आएंगी, वाई और जेड। तो देखो ये एक्स एंड वाई दोनों जीरो है, तो क्या है कि हम लिख सकते हैं तो minus two z equal to ten लिख सकते हैं। तो जेड इक्वल टू क्या आ जाएगा, टेन बाई टू मतलब माइनस फाइव आ जाएगा। बाद में इनका इक्वेशन लिखो तो क्या आएगा, एक्स जीरो है तो y minus three z equal to minus seventeen आएगा। तो यहाँ पे जेड की वैल्यू एंटर करो तो हमें वाई मिल जाएगा। यहाँ पे क्या इक्वेशन आएगा, एक्स वाई जीरो है plus two z equal to four, यहाँ पे भी जेड की वैल्यू एंटर करो तो एक्स मिल जाएगा। तो सभी की वैल्यू मिल गई। अब मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, सभी की वैल्यू आई तो हमें चेक करना है, तो ये तीनों इक्वेशन में से कोई भी एक इक्वेशन में लेफ्ट साइड पे एक्स वाई जेड की वैल्यू एंटर करो। मान लो कि यहाँ पे आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू एंटर करो तो आंसर आपका क्या आएगा, फाइव ही आएगा। मतलब इक्वेशन सेटिस्फाइड होना चाहिए, तब जाके हम बोल सकते हैं कि हमारा जो हमने जो सॉल्यूशन फाइंड किया वो कैसा है, सही है। पता चला। तो इस मेथड से भी हम एग्जाम्पल कर सकते हैं। कैसे, ये वन बना के हम ऑपरेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो दो तीन स्टेप जो है वो बढ़ जाएंगे। देखो ये वन बनाने के लिए एक स्टेप ये इंक्रीज़ हुआ और यहाँ पे एक स्टेप इंक्रीज़ हुआ। हमने प्रीवियस वीडियो में किया था तो ये स्टेप के बाद ये और ये, मतलब हमने डायरेक्ट किया था, ये रो ऑपरेशन चेंज किए थे, राइट। तो आप दो में से कोई भी मेथड से आप कर सकते हो। चलो तो अब हम और मूव होते हैं। सेम मेथड का एग्जांपल है लेकिन थोड़ा अलग है। देखो क्या है example, solve the following system of a linear equation by using Gauss elimination method. So method Gauss elimination है, तो ये तीनों इक्वेशन दिए हैं, उनको वन बाय वन लिखो और उसके ऊपर से ये augmented matrix लिखो। तो ये हमें पता ही है कैसे लिखना है, तो मैं फिर से रिपीट नहीं करूँगा।
तो देखो यहाँ पे पहला ही एलिमेंट क्या है, देखो जीरो है, यहाँ पे eight y plus two z है, एक्स वाली टर्म तो है ही नहीं, तो उसको जगह पर क्या लिखेंगे, उसका कोएफिशिएंट जीरो लिखेंगे, राइट। बाद में वाई का कोएफिशिएंट एट, जेड का टू और यहाँ पे इक्वल टू माइनस सेवन। तो देखो ये पहला ही जीरो आ गया, ये एक्चुअली क्या होना चाहिए, हमारा नॉन जीरो होना चाहिए, समझ में आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, आगे हम जा ही नहीं सकते अभी, एग्जाम्पल सॉल्व ही नहीं कर सकते, तो क्या करेंगे, ये जो रो नंबर वन है उसके नीचे देखो ये जीरो है, उसके नीचे ये क्या है, नॉन जीरो एलिमेंट है, वो कौन सी रो में है, सेकंड रो में, आर टू में। तो हम क्या करेंगे, ये आर वन और आर टू को क्या कर देंगे, इंटरचेंज कर देंगे। तो इसके लिए ऑपरेशन ये लिखेंगे R one double implies R three, तो ये इंटरचेंज कर देंगे, मतलब पहली जो रो है उसको हम सेकंड रो में लिखेंगे और ये जो सेकंड रो है उसको हम लिखेंगे ये फर्स्ट रो में। पता चला, बस इतना ही चेंज करना है, बाद में तो आप कोई भी मेथड से एग्जांपल को कर सकते हैं। तो इतना आ गया। अब ये थ्री नॉन जीरो आ गया, तो ये इसको पाइवट एंट्री बनाओ और उसके बिलो के जो है दोनों एलिमेंट को क्या बनाना है, जीरो। तो ये एक तो जीरो ही है ऑलरेडी, तो हमें किसको जीरो बनाना है, सिक्स। तो ये सेकंड रो को एज इट इज़ लिख देना है और फर्स्ट रो हमें रेफरेंस लेनी है तो वो भी एज इट इज़ लिखो। ओनली ये जो थर्ड रो है उसमें ऑपरेशन करके सिक्स को क्या बनाना है, जीरो। और यहाँ से आप दो तरीके से कर सकते हैं, थ्री को कंसिडर करके भी कर सकते हैं या तो थ्री को वन बना के भी हम कर सकते हैं। पता चला, जैसे हमने अभी अभी देखा। तो थ्री को वन बनाना है तो क्या करेंगे हम, यहाँ पे फर्स्ट रो है तो R one arrow one by three R one कर देंगे। सो जो पूरी रो है उसको हम थ्री से डिवाइड कर देंगे तो ये वन बन जाएगा पहला एलिमेंट। यहाँ पे क्या आएगा, five by three, two by three and eight by three. Okay, तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो, या तो डायरेक्ट करना चाहते हो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो ये थ्री को पाइवट एंट्री ले लो, वन नहीं बनाएंगे तो भी चलेगा, वन बना के करो तो दो स्टेप आपके ज़्यादा आएंगे, वो भी इजी रहेगा। तो ये पहली रो को रेफरेंस लेंगे तो ये तो जीरो है, तो थर्ड रो में हमें करना है तो क्या लिखूंगा मैं, ऑपरेशन थर्ड में करना है, R three arrow R three. Reference कौन सी लाइन लेनी है पहली, तो मैं क्या लिखूंगा आर वन। अब ये सिक्स है और यहाँ पे क्या है, थ्री है, तो आर वन को मैं क्या करूँगा, थ्री तो है ही ना, तो टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे बीच में क्या कर दूंगा, माइनस। तो देखो आर थ्री मतलब सिक्स माइनस टू और आर वन का एलिमेंट कौन सा है, थ्री है, तो देखो सिक्स माइनस सिक्स जीरो आ गया।
ओके, तो देखो ये जीरो आ गया। पहली एंड दूसरी लाइन तो एज इट इज़ ही लिख देनी है रो तो। अब देखो आर थ्री जो है मतलब कौन सी है, ये वाली टू, नेक्स्ट एलिमेंट माइनस ये टू, आर वन का एलिमेंट कौन सा है फाइव, तो टू माइनस क्या आएगा टेन, आंसर क्या आएगा माइनस एट आएगा। तो देखो ये माइनस एट आ गया। ओके, अभी हम नेक्स्ट एलिमेंट के बारे में बात करेंगे, वो क्या है एट है आर थ्री में माइनस टू, अभी आर वन में क्या है देखो ये two, so eight minus four answer क्या आएगा फोर, तो ये फोर आ गया। अब क्या है next twenty six R three, okay ये वाला माइनस टू आर वन क्या है एट है, तो ट्वेंटी सिक्स माइनस सिक्सटीन क्या आ जाएगा टेन, तो देखो ये टेन आ गया। बहुत ही ईजी है एक्चुअली। तो ये स्टेप आ गया। अब ये थ्री को हमने पाइवट बनाया था, उसके बिलो का जीरो बना गया, तो अब हम डायगोनली जाता है एट, एट को रेफरेंस में लेके मतलब सेकंड रो को रेफरेंस में लेके हमें माइनस एट जो उसके बिलो है उसको जीरो बनाना है। तो हम एट को वन बना के भी कर सकते हैं, जैसे हमने प्रीवियस एग्जाम्पल में देखा है, या तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। ऑपरेशन किस में करना है थर्ड रो में, तो मैं क्या लिखूंगा R three arrow R three तो लिख ही दूंगा। रेफरेंस लाइन कौन सी लेनी है हमें, ये सेकंड, ये पाइवट एंट्री है, तो वो रो लिख दूंगा आर टू। अभी उसमें एट है और यहाँ पे माइनस एट है, हम दोनों का एडिशन कर देंगे तो डायरेक्टली आंसर जीरो आ जाएगा। देखो ये जीरो आ गया, ये टू प्लस फोर क्या आ गया six, minus seven plus ten क्या आएगा थ्री। तो देखो ये हमारा अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स आ गया। तो अब हम उसको क्या करेंगे, बैक सब्सटीट्यूशन मेथड यूज़ करेंगे और यहाँ से जाएंगे लास्ट से, यहाँ से हम क्या लिखेंगे, ये पहली जो कॉलम है वो कॉरस्पॉन्डिंग वेरिएबल एक्स, दूसरी का वाई, तीसरी का जेड। तो देखो एक्स एंड वाई जीरो है तो क्या लिखेंगे six Z equal to three लिखेंगे। तो जेड इक्वल टू क्या आ जाएगा वन बाई टू आएगा, थ्री बाई सिक्स मतलब। अब बैक सब्सटीट्यूशन है तो हम इसका उसके पीछे का इक्वेशन लिखेंगे, तो क्या आएगा eight y plus two z equal to minus seven. और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी ये जेड की वैल्यू वन बाई टू रख देंगे तो हमें वाई मिलेगा। बाद में हम लिखेंगे ये इक्वेशन, तो ये आएगा three x plus five y plus two z equal to eight. तो वहाँ पे हम जो पिछले की वैल्यू हमने फाइंड की है वाई एंड जेड की, वो रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक्स मिलेगा। ओके, अब देखो ये तीनों की वैल्यू आ गई, तो हमें एग्जाम में नहीं बताना है, लेकिन हमें चेक करना है कि हमारा आंसर राइट है या रॉन्ग है, तो वो हम तीनों में से कोई भी एक इक्वेशन में रख के पता लगा सकते हैं। तो यहाँ पे एक्स कितना आया, फोर आया, y minus one and z जो है वो वन बाई टू आया। तो देखो कोई भी एक इजी इक्वेशन ले लेते हैं, कौन सा ले लेते हैं, चलो ये लेते हैं सेकंड इक्वेशन, थ्री है, एक्स की वैल्यू फोर आई प्लस फाइव वाई की वैल्यू माइनस वन आई प्लस जेड क्या आया वन बाई टू। तो देखो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व माइनस फाइव, ये टू और one by two, two two cancel तो प्लस वन हो जाएगा। सो ट्वेल्व प्लस वन क्या आ जाएगा thirteen, minus five equal to क्या आ जाएगा एट। तो सी यहाँ पे आंसर एट आया, यहाँ पे राइट साइड पे क्या है एट है, दैट मीन्स इक्वेशन सेटिस्फाइड हो गया, हमारा आंसर कैसा है सही है। तो ये इस तरह से पहले जीरो आ जाएगा, तो इस तरह से मतलब हमें रो इंटरचेंज करनी है। मान लो कि हम यहाँ पे मूव होते यहाँ पे जीरो है, तो उसको भी आप रो को इंटरचेंज करके आप नॉन जीरो कोई भी एलिमेंट है उसको एज अ पाइवट एंट्री आप ला सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हमने दो देखा, यहाँ पे ये थ्री है तो डायरेक्ट कंसिडर करके भी इसको जीरो बनाओ, या थ्री को वन बना के भी आप जीरो बना सकते हैं। ओके, जो चाहे आप कर सकते हो किसमें, gauss elimination method के अंदर। तो आज यहाँ पे हम एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम आगे की मेथड के बारे में डिस्कस करेंगे।